नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel new ideas YT में। साथियों, जैसा कि आप जानते हैं कि आप लोगों का 10 जनवरी को M two R five web designing and publishing का एग्ज़ाम है, तो ऐसे में आज हम आपके साथ में सी एस एस के जो मोस्ट इंपॉर्टेंट MCQs हैं, जो कि आपके एग्ज़ाम में पार्ट वन में आ सकते हैं, उनके बारे में यहाँ पर बात करने वाले हैं। साथियों, मैं आपको यहाँ पर MCQs जो कराऊंगा वो आपके रहेंगे वन लीनियर, जिसमें आपके ट्रू फॉल्स भी रहेंगे, यानी कि जो क्वेश्चन है वो आपके ट्रू फॉल्स में भी, फिल इन द ब्लैंक्स में भी, या फिर मैचिंग में, या फिर आपके ऑब्जेक्टिव यानी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में भी आ सकते हैं। सो गाइस, मैंने यहाँ पर जो कंटेंट है मैंने इसको हैंड रिटन में ही आपको प्रोवाइड करने का प्रयास किया है, क्योंकि इस टाइम पे थोड़ा टाइम की शॉर्टेज है तो टाइपिंग में थोड़ा टाइम लगता है। सो लेट्स स्टार्ट. गाइस, सबसे पहले आपको मालूम होना चाहिए जो सी एस एस है इसका फुल फॉर्म क्या होता है। तो सी एस एस का full form cascading style sheets होता है। आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है कि सी एस एस का फुल फॉर्म क्या होता है, इनमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा, तो ये आपको मालूम होना चाहिए। आपसे पूछ सकता है कि जो सी एस एस फाइल होती है उसका एक्सटेंशन क्या होता है, तो आपका आंसर आएगा डॉट सी एस एस, जबकि जो जावा स्क्रिप्ट है उसका एक्सटेंशन डॉट जे एस होता है। देन इसके बाद जो सी एस एस है इससे संबंधित एक फुल फॉर्म है एच एस एल। तो एच एस एल का फुल फॉर्म होता है हुई सैचुरेशन लाइटनेस, जबकि एक आपका होता है आर जी बी, तो ये आपको मालूम होना चाहिए रेड, ग्रीन और ब्लू, ठीक है, आर जी बी वैल्यू, तो ये आपको याद रखना है। आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है कि C S, C S S three, sorry, जो सी एस एस है इसका लेटेस्ट वर्जन कौन सा है, और आपको ऑप्शन दे सकता है कि C S S one, C S S two, C S S three, C S S four, तो आपको टिक करना है सी एस एस थ्री, यानी कि जो सी एस एस थ्री है वो सी एस एस का लेटेस्ट वर्जन है, जबकि जो आपका H T M L five है, जो एच टी एम एल फाइव है वो एच टी एम एल का लेटेस्ट वर्जन है, तो ये आपको याद रखना है। सी एस एस में हम लोग कमेंट के लिए स्लैश एस्टेरिस्क एस्टेरिस्क स्लैश इसका यूज़ करते हैं। आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है कि सी एस एस में कमेंट के लिए कौन से सिंबल का यूज़ करते हैं, तो आपका आंसर आएगा कि हम लोग इसके अंदर जो भी कंटेंट होगा, जो भी टेक्स्ट होता है वो हम यहाँ पर लिखते हैं, तो ये आपका एज आ कमेंट कंसीडर किया जाता है। देन इसके बाद सी एस एस को हम लोग अपने डॉक्यूमेंट में तीन टाइप से अप्लाई कर सकते हैं। पहला है आपका इनलाइन सी एस एस, दूसरा है internal C S S and the third is external C S S. तो ये भी आपको ध्यान रखना है।
अगर आप लोग इनलाइन CSS use कर रहे हैं तो उसके लिए आपको HTML में एक एट्रीब्यूट है एंड that is style, इसका यूज़ करना होगा। किसके लिए? इनलाइन CSS के लिए। आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है कि जो इनलाइन CSS होता है उसके लिए हम लोग कौन से एट्रीब्यूट का यूज़ करते हैं, तो आपको आंसर टिक करना है स्टाइल एट्रीब्यूट। Then इसके बाद जो आपकी इनलाइन, इंटरनल और एक्सटर्नल, ये तीन टाइप की CSS अप्लाई करने के तरीके हैं, इनमें से जो सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी है वो आपकी इनलाइन CSS की होती है। आपके एग्जाम क्वेश्चन आ सकता है ट्रू फॉल्स में कि क्या इनलाइन CSS की प्रायोरिटी इंटरनल CSS से ज़्यादा होती है, तो आपको टिक करना है ट्रू, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। Then इसके बाद जो भी आपकी एक्सटर्नल CSS होती है उसको हम लोग हेड टैग के अंदर लिखते हैं, जबकि जो आपका जावास्क्रिप्ट का कोड होता है उसे हम लोग हेड या फिर बॉडी टैग के अंदर प्लेस कर सकते हैं। अगर आप लोग एक्सटर्नल CSS का यूज़ कर रहे हैं तो उस केस में आप लोगों को CSS file को लिंक करने के लिए आप एक टैग यूज़ करते हैं, जो ये आपका टैग है लिंक। लिंक के अंदर एक attribute and that is rel, rel मतलब होता है रिलेशन, रिलेशन कैसा है? स्टाइल शीट का। Then इसके बाद type text C S S H R F, जो फाइल होती है उस फाइल का नाम dot C S S extension के साथ में। तो बेसिकली जो आपका ये प्रो, जो ये आपका कोड है इसे हम लोग हेड टैग के अंदर लिखेंगे। Then इसके बाद आपसे पूछ सकता है कि जो आईडी सिलेक्टर होता है उसके लिए हम कौन सा सिंबल यूज़ करते हैं, तो आपको आंसर टिक करना है हैज़। जबकि क्लास सिलेक्टर के लिए डॉट एंड यूनिवर्सल सिलेक्टर के लिए हम लोग एस्टरिस्क यानी जिसको हम बोलते हैं आम भाषा में स्टार, इसका यूज़ करते हैं। Then इसके बाद आपको यहाँ पर एक छोटा सा CSS का कोड दिख रहा होगा, यहाँ पर लिखा गया है बॉडी एंड करली ब्रैकेट के अंदर कलर कॉलन रेड और इसको यहाँ से टर्मिनेट कर दिया गया है बाय सेमी कॉलन। तो आपसे यहाँ पर पूछ सकता है कि जो, जो ये कलर है, आपसे, आपसे कह देगा कि कलर कॉलन रेड, इसमें जो कलर है इसको हम क्या बोलेंगे, तो आपका आंसर आएगा प्रॉपर्टी नेम। जबकि जो कॉलन के बाद में लिखा गया है रेड, इसको हम बोलेंगे वैल्यू। जबकि जो colour colon red semi colon जो ये पूरा कॉम्बो है इसको हम बोलेंगे डिक्लेरेशन। तो ये भी आपको याद रखना है। एक बात और कि जो आपका CSS डिक्लेरेशन होता है वो हमेशा सेमी कॉलन से एंड होता है, यानी कि आपको यहाँ पर सेमी कॉलन लगाना होगा। Then इसके बाद जो डिक्लेरेशन होता है उसे हम लोग करली ब्रैकेट के अंदर लिखते हैं। आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, ध्यान दीजिए मैं आपको यहाँ पर वन लाइन में प्रोवाइड कर रहा हूँ। ये क्वेश्चन आपके MCQs में या फिर ट्रू फॉल्स में आ सकते हैं, तो आपको इनको अच्छे तरीके से तैयार करना है और आपको यहाँ से हेल्प मिलने वाली है। सो अगला टॉपिक यहाँ पर दिया गया है पॉइंट कि जो आपका ग्रुप सिलेक्टर होता है, जो ग्रुप सिलेक्टर होता है उसमें हम लोग हर सिलेक्टर को कॉमा से अलग करते हैं। अब मान लीजिए आपके पास कोई प्रॉपर्टी है जो आपने यहाँ पर डिक्लेयर की है, then इसके बाद आप इसी प्रॉपर्टी को कई सारे एलिमेंट में आप उसको यूज़ करना चाहते हैं, यानी कि आप अलग-अलग जो आपके टैग हैं या फिर क्लास है आप उसमें यूज़ करना चाहते हैं, तो आप लोग इस टाइप से कुछ कि मान लीजिए हमें इस प्रॉपर्टी को एच वन में भी और एच टू में भी और पैराग्राफ में भी मुझे इसको अप्लाई करना है, तो उस केस में आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि जो सिलेक्टर हैं वो आपके H one, H two, P यहाँ पर तीन है, ये आपके पाँच, पचास, सौ जो भी हो, हो सकते हैं। तो यहाँ पर जो सिलेक्टर हैं उनको हम लोग कॉमा के द्वारा अलग करेंगे, तो ये आपको ध्यान रखना है। गाइस मैंने आप लोगों को C S S, JavaScript या फिर जो आपका एच टी एम एल है मैंने आपको पढ़ा दिया कंप्लीट तरीके से जो आपके सिलेबस में है। प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। देन इसके बाद आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है कि जो अगर आप जो आपका एच टी एम एल पेज है अगर आप उसी में सी एस एस एम्बेड करना चाहते हैं तो उसके लिए आप कौन सा टैग यूज़ करेंगे, तो आपका आंसर आएगा स्टाइल टैग। ध्यान दीजिए जो आपकी इनलाइन सी एस एस होती है उसके लिए हम लोग स्टाइल एट्रीब्यूट का यूज़ करते हैं, जबकि जो आपका एक्सटर्नल सी एस एस होती है उसके लिए हम लोग लिंक टैग का यूज़ करते हैं और उसे हम, उसे हम लोग हेड टैग के अंदर प्लेस करते हैं। जबकि जो आपका इंटरनल सी एस एस होता है, ठीक है, उसे भी हम लोग हेड टैग के अंदर लेकिन स्टाइल टैग के अंदर लिखते हैं, यानी हेड के अंदर हम लोग स्टाइल टैग लगाएंगे और उसके अंदर हम लोग वहाँ पर C S S, C S S का कोड लिखेंगे। देन इसके बाद आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है कि जो वन ई एम है वो कितने पिक्सल के बराबर होता है, तो आपको आंसर टिक करना है सिक्सटीन पिक्सल। और जो आपका वन ई एम है ये आपका ट्वेल्व पी टी के बराबर होता है। अगर आपसे पूछता है कि वन ई एम किसके बराबर है तो आप टिक करेंगे सिक्सटीन पिक्सल। अगर ऑप्शन में दिया गया ट्वेल्व पी टी तो आप टिक करेंगे twelve P two P T. Then इसके बाद अगर फॉन्ट नेम एक वर्ड से ज़्यादा होता है तो उसे हम लोग किसके अंदर लिखते हैं, तो आपका आंसर आएगा डबल कॉमा, कॉमा इन्वर्टेड, ठीक है, सॉरी डबल इन्वर्टेड कॉमा किसके अंदर लिखते हैं, डबल इन्वर्टेड कॉमा के लिए। अब मान लीजिए आपके पास कोई फॉन्ट नेम है जिसका नाम है टाइम्स न्यू रोमन, तो इस केस में यहाँ पर आपके तीन वर्ड हैं, तो इस केस में जब भी आप लोग इसको डिफाइन करेंगे तो आप इसे हमेशा कर्ली ब्रैकेट के, सॉरी कर्ली ब्रैकेट बोल रहा हूँ मैं, इन्वर्टेड कॉमा के अंदर डिफाइन करेंगे। तो ये आपके इंपॉर्टेंट पॉइंट थे। सो गाइस अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आ रहा है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि हमने आपकी, आपके लिए बहुत ही मेहनत से बनाया हुआ है ताकि आपको हेल्प मिले। सो अगला देखते हैं पॉइंट, जो आपका फॉन्ट वेट है, फॉन्ट फेस है, फॉन्ट साइज है, इसको हम एक ही सी एस एस प्रॉपर्टी द्वारा दिखा सकते हैं। आपके एग्जाम में ट्रू फॉल्स में आएगा, यानी आ सकता है कि क्या फॉन्ट वेट, फॉन्ट फेस और फॉन्ट साइज को एक ही सी एस एस प्रॉपर्टी के द्वारा दिखाया जा सकता है, तो आपका आंसर आएगा ट्रू। आपको बताना है कि इसके लिए हम कौन से short hand C S S property का यूज़ करते हैं, मैंने आपको पढ़ाया है। देन इसके बाद किसी एलिमेंट को यूनिकली, अगर आप, आपके पास कोई एलिमेंट है उसमें आप यूनिकली स्टाइल डिफाइन करना चाहते हैं तो उसके लिए आप कौन से सिलेक्टर का यूज़ करेंगे, तो आपका आंसर आएगा आईडी सिलेक्टर। जो आपका आईडी सिलेक्टर होता है वो पूरे वेब पेज में यूनिक होता है, ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। देन इसके बाद अगला पॉइंट है सी एस एस प्रॉपर्टी से जो आपकी सी एस एस प्रॉपर्टी है उससे हम लोग टेक्स्ट की डायरेक्शन को डिफाइन कर सकते हैं, तो आपका आंसर आएगा ट्रू। ठीक है, कि जो आपका टेक्स्ट डायरेक्शन है उसको हम लोग सी एस एस प्रॉपर्टी की हेल्प से डिफाइन कर सकते हैं। देन इसके बाद ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने के चांस हैं कि जो पोजीशन प्रॉपर्टी होती है उसकी बाय डिफ़ॉल्ट वैल्यू क्या होती है, तो आपका आंसर आएगा स्टैटिक। और जो बॉर्डर कोलैप्स होता है उसकी बाय डिफ़ॉल्ट वैल्यू सेपरेट होती है, जबकि जो बॉर्डर स्पेसिंग है उसकी बाय डिफ़ॉल्ट वैल्यू टू पिक्सल होती है। तो ये आपको ध्यान रखना है। देन इसके बाद जो बॉर्डर इमेज विद है, जो border image with C S S property है, इसको हम लोग कितनी तरह से डिफाइन कर सकते हैं, तो आपका आंसर आएगा नाइन तरीके से, नौ तरीके से हम लोग border image with C S S property को डिफाइन कर सकते हैं। यानी कि नाइन, टोटल नाइन वेज हैं। कितने वेज हैं? टोटल नाइन वेज हैं। तो ये आपको ध्यान रखना है। देन इसके बाद आपके एग्जाम में आएगा क्वेश्चन ट्रू फॉल्स में कि जो पैडिंग प्रॉपर्टी है क्या उसके साथ में हम लोग नेगेटिव वैल्यू को यूज़ कर सकते हैं, तो आपका आंसर आएगा नहीं, यानी कि फॉल्स। यानी कि आप लोग पैडिंग प्रॉपर्टी के साथ में नेगेटिव वैल्यू को यूज़ नहीं कर सकते हैं। देन इसके बाद सी एस एस कलर से क्वेश्चन आपके सामने आ सकता है कि जो सी एस एस कलर होता है, हेक्स वैल्यू होती है, वो किस सिंबल से शुरू होती है, तो आपका आंसर आएगा हैज़। क्या आएगा? हैज़ सिंबल। ठीक है। देन इसके बाद जो हेक्स वैल्यू होती है या तो वो तीन डिजिट में होगी या तो सिक्स डिजिट में होगी। अगर सिक्स डिजिट में है तो इसका मतलब ये है कि उसमें आपकी दो वैल्यू आर रेड के लिए, दो वैल्यू ग्रीन के लिए और दो वैल्यू ब्लू के लिए हैं। अगर उसमें सिर्फ तीन डिजिट हैं तो इसका मीन्स ये है कि एक वैल्यू रेड के लिए है, एक ग्रीन के लिए है और एक ब्लू के लिए है। आपको ये छः कोड मैंने आपको यहाँ पर दिए हैं और आपको ये कोड याद होने चाहिए। आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है कि जो रेड कलर होता है उसके लिए हेक्स वैल्यू लिखिए, तो जो रेड है उसके लिए आपकी होती है hash F F double zero double zero, जबकि जो वाइट है इसके लिए होती है hash F F F F F F, जबकि जो ग्रीन है उसके लिए hash zero zero eight triple zero, जबकि ब्लू के लिए hash zero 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 F F और ब्लैक के लिए hash zero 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 zero, जबकि येलो के लिए hash F F F F zero zero. अब क्वेश्चन ये आता है कि आपके एग्ज़ाम के लिए कौन सी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो आपको आर जी बी, आपको इन तीनों वैल्यू के बारे में मालूमात होने चाहिए, जबकि जो आपका वाइट और ब्लैक है ये आपके एग्ज़ाम के दृष्टिकोण से इम्पॉर्टेंट है। तो आपको ये दोनों याद होना हो, लेकिन आपको आर जी बी यानी कि रेड ग्रीन ब्लू की वैल्यू याद होनी चाहिए। अगर आप याद कर लेते हैं तो आपको वाइट और ब्लैक की वैल्यू भी याद होनी चाहिए। आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है कि क्या भैया जो hash A A double zero G G, क्या ये एक valid hex hex value colour है, तो आपका आंसर आएगा नहीं। क्यों? क्योंकि जो आपका ये आर जी बी है इनकी वैल्यू जीरो से नाइन और ए से लेकर एफ तक की हो सकती है। अगर आपको यहाँ पर दिखता है hash एच एच एच, तो इस केस में ये गलत होगा। क्यों? क्योंकि जो आपका एच है ये इस रेंज से बाहर आ रहा है, ए से लेकर एफ तक की हो सकता है और जीरो से लेकर नाइन तक की हो सकता है। सो गाइस, ये कुछ सी एस एस से संबंधित वन लाइनर पॉइंट्स थे जो मैंने आपके साथ में डिस्कस किए हैं। मुझे आशा है कि आपको इन क्वेश्चन से, इन वन लाइनर्स, इन वन लाइनर पॉइंट से बहुत ही हेल्प मिलने वाली है। सो गाइस, अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं। गाइस, अभी मेरे पास M2-R5 जो कि आपका O Level का नया सिलेबस है, मेरे पास नोट्स नहीं है। मेरे पास जैसे ही क्रिएट हो जाएंगे, बन जाएंगे, तो मैं आप लोगों को एक वीडियो के माध्यम से अपडेट कर दूंगा, तो आप लोग वहां से ले सकते हैं और अपनी तैयारी को कंटिन्यू कर पाएंगे। So guys, best of luck, मिलते हैं स्टूडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। Thank you friends.